हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल है skosalia education में। और आज हम कर रहे हैं फोर्थ क्लास की हिंदी का सातवां चैप्टर पोंगल। तो बेटा एक पोर्शन इसका हमने कर लिया है, उसमें हमने लेसन रीड कर लिया और वर्ड मीनिंग कर लिया। अब करते हैं आगे का। तो आगे के पोर्शन में सबसे पहले करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो पहला क्वेश्चन अपने पास है, पोंगल त्यौहार चार दिनों तक मनाया जाता है, इसके पहले दिन लोग क्या करते हैं? क्या करते हैं? तो पहले दिन भोगी का त्यौहार मनाया जाता है, इसमें घर की सफाई करते हैं और शाम को बच्चे ढोल और बाजे बजाकर खुशियाँ मनाते हैं। तो ये पहले दिन जो जो होता है वो हमने लिखा है। अगला क्वेश्चन अपने पास है, पोंगल को नई फसल का त्यौहार क्यों कहा जाता है? क्यों? क्योंकि पोंगल नई फसल घर लाने की खुशी में मनाया जाता है, इसलिए उसको नई फसल का त्यौहार कहा जाता है। उस दिन सब कुछ नया होता है। पाठ को समझकर बताएं कि पोंगल के दिन क्या-क्या नया होता है। तो बेटा अपने लेसन में आया है वो हमें यहाँ पे लिखना है। नई धान काट कर घर लाया जाता है, गन्ने की फसल तैयार होती है और चावल का मीठा भात बनाकर सूर्य को चढ़ाया जाता है। किस दिन ये ये नया काम होता है। अब बेटा अपने पास है पोंगल के तीसरे व चौथे दिन को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? पोंगल के तीसरे दिन को माटू पोंगल और चौथे दिन को काणुम पोंगल कहते हैं। ठीक है, अब आपकी बात है, चलो देखते हैं आपकी बात क्या है। लोग गाय बैलों के सींगों को रंगते हैं और उन्हें रंगीन कपड़ों से सजाते हैं पोंगल के अवसर पर। और आप किस त्योहार पर घर की चीज़ों को रंग करते हैं? किस त्योहार पे? तो बेटा दिवाली पे, होली पे, है ना, इन त्योहारों पे हम अपनी चीज़ों को रंगीन करते हैं, दीवारों को सजाते हैं, रंगोली बनाते हैं, इस तरह की चीज़ें इस पे होती हैं। पोंगल के दिन सभी मित्र और सगे संबंधी मिलकर बढ़िया भोजन करते हैं। आप मकर संक्रांति के दिन क्या क्या करते हैं? तो बेटा यहाँ पे बता रखा है कि पोंगल के दिन क्या करते हैं, बढ़िया भोजन करते हैं। तो मकर संक्रांति पे क्या क्या बनाया जाता है, क्या क्या खाया जाता है? चूरमा या तिल गुड़ के लड्डू, ये हम अपने मकर संक्रांति के दिन खाते हैं। किसान के जीवन में मिठास आ जाती है। इस वाक्य में जीवन में मिठास आना का मतलब है जीवन में खुशहाली लाना। ऐसी और कौन सी बातें हैं जिनसे आपके जीवन में मिठास आती है? कौन सी बातें हैं जिनसे मिठास आती है? बेटे त्योहार पर मिठास आती है, जन्मदिन पर, सह परिवार घूमने जाने पर, जिन जिन चीज़ों से आपको खुशी मिलती है वो वो चीज़ें यहाँ पे लिखनी है, उनका नाम। आगे है किसान बुआई, सिंचाई, निराई आदि खेती बाड़ी के सारे काम मौसम के अनुसार करता है।
खेती बाड़ी का काम करने के लिए बहुत से उपकरणों की आवश्यकता होती है। खेती बाड़ी में हल चाहिए, कस्सी चाहिए, दराती चाहिए, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं ना। तो बताएं कि आपके आसपास खेती बाड़ी में किन किन उपकरणों का इस्तेमाल किया जाता है। हल का, थ्रेसर का, ट्रैक्टर का, दराती का, है ना। इस तरह की चीज़ें जो सारी यूज होती है खेती बाड़ी में वो हमें यहाँ लिखनी है। आगे बेटा समझ में। अब अपने पास है भाषा की बात, और भाषा की बात में है किसान का जीवन प्रकृति से जुड़ा रहता है। वह प्रकृति के साथ ही हंसता है, रोता है, नाचता है, गाता है। बुआई, सिंचाई, निराई आदि खेती बाड़ी के सारे काम वह मौसम के अनुसार करता है। अपने पाठ में भी आया है ना यही, तो वहीं से लिया है। तो अब इसमें क्या रहा है, ऊपर के वाक्यों में आइए आए किसान शब्द की जगह किसान की पत्नी लिखकर सभी वाक्यों को दोबारा लिखो। बेटा किसान पुल्लिंग है ना, और किसान की जब पत्नी लिखेंगे तो वो हो जाएगा स्त्रीलिंग। अब स्त्रीलिंग के अनुसार आपको क्रियाएं यहाँ पे बदलनी पड़ेंगी। तो देखते हैं, यहाँ लिखा हुआ है किसान का जीवन, तो यहाँ लिखेंगे किसान की पत्नी का जीवन प्रकृति से जुड़ा होता है या जुड़ा रहता है। वह प्रकृति के साथ ही, अब यहाँ पे लिखा हुआ है हंसता रोता नाचता गाता, लेकिन किसान की पत्नी एक महिला है, इसलिए यहाँ आएगा हंसती रोती है और नाचती गाती है, ई की मात्रा लग जाएगी। बुआई, सिंचाई, निराई आदि खेती बाड़ी के सारे काम वह मौसम के अनुसार करती है। ये किसान की पत्नी है इसलिए करती है आएगा, किसान है वहां पे आया था करता है। आ गया ना समझ में कैसे करना है। तो जो पुल्लिंग शब्द क्रिया हमारी जो पुल्लिंग के लिए यूज हो रही थी उसको हम स्त्रीलिंग के लिए बनाएंगे, यानी कि पुल्लिंग को स्त्रीलिंग बना देंगे जब हम यहाँ पे लिखेंगे किसान की पत्नी। पोंगल नई फसल का त्योहार है, यह संक्रांति के दिन मनाया जाता है। ऊपर दो वाक्य लिखे हैं और इनको मिला के एक वाक्य हमें बनाना है, तो कैसे करेंगे, इसमें कैसे लिखेंगे। लोग गाय बैलों के सींगों को रंगते हैं, वे उन्हें रंगीन कपड़ों से सजाते हैं। तो इसको दो वाक्य हो गए, इनको दो वाक्यों को एक बनाना है हमें, तो कैसे लिखेंगे यहाँ पे, लोग गाय बैलों के सींगों को रंगते हैं और उन्हें रंगीन कपड़ों से सजाते हैं। ये वे हट जाएगा और यहाँ पे और जुड़ जाएगा, और लगाने से दोनों वाक्य एक साथ आ जाएंगे, एक ही वाक्य बन जाएगा। मेरा नाम दीपक है और मेरे भाई का नाम आदित्य है, तो कैसे लिखेंगे, मेरा नाम दीपक है और मेरे भाई का नाम है आदित्य, हमने और लिख दिया एक एक्स्ट्रा।
मैं कल बाजार गया था, मैं बाजार से खिलौना लाया था। तो दो सेंटेंस बनाने की बजाय, दो वाक्य बनाने की बजाय हम एक में कैसे लिखेंगे? मैं कल बाजार गया था और बाजार से खिलौना लाया। ठीक है। दिव्या गाना गा रही है, शारदा नाच रही है। तो कैसे लिखोगे इकट्ठे करके? दिव्या गाना गा रही है और शारदा नाच रही है। बीच में और लगाने से दोनों वाक्य जुड़ जाते हैं और वो एक वाक्य ही बन जाता है। ऐसे ही और भी वाक्य आप बना सकते हैं। अब बेटा यहाँ पे है, लोग गाय बैलों के गले में फूल मालाएं पहनाते हैं। मक्का जब आग में डाला जाता है तो खील की तरह फूल उठता है। पहले वाक्य में फूल, तो ये फूल है जो कि पेड़ों पर पौधों पर खिलते हैं वो वाले हैं, लेकिन दूसरे में खील की तरह फूल, यहाँ फूल का मतलब है फूल जाना। तो वाक्य शब्द तो एक ही है लेकिन उसके अर्थ अलग-अलग हो गए, तो इनको हम बोलते हैं पर्यायवाची। तो यहाँ भी नीचे कुछ शब्द दे रखे हैं, उनका दूसरा अर्थ क्या है, दूसरा क्या शब्द हम प्रयोग करते हैं उनके लिए वो लिखना। जैसे अरुण सूर्य, या सूरज भी लिख सकते हैं हम। और ए ये अरुण, एक अरुण तो हो गया सूर्य और दूसरा अरुण, इसका मतलब होता है लाल, अरुणिमा हो जाता लाली। उत्तर मीन्स जवाब, और ये एक उत्तर, एक उत्तर दिशा का नाम, दिशाएं है ना, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम। हाँ, पत्र पत्ता होता है और पत्र प्रार्थना पत्र भी होता है। तुम लिखते हो ना छुट्टी के लिए हेडमास्टर को, या भाई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट के लिए ये पत्र, या फिर अपने मामा को पत्र लिखते हो वो वाला, ठीक है। घटा, घटा का मतलब घटाना, और एक घटा बादल की घटा, जब बादल घिर जाते हैं, बारिश का मौसम हो जाता है, तब बोलते हैं बादल की घटा, घटा छा गई, ऐसे बोलते हैं ना। कुल, कुल मीन्स योग यानी कि सारा जोड़, और दूसरा कुल इस मीन्स होता है वंश, परिवार का, जैसे दादा परदादा, ऐसे यदुवंश कुरुवंश ये बोलते हैं ना, ये वाला। कनक, कनक मीन्स सोना, जिसके कि आभूषण बनते हैं, और यहाँ पे एक कनक, कनक मीन्स होता है धतूरा भी। तो शब्द तो एक ही है लेकिन अर्थ उसके अलग-अलग होते हैं। तो ये कुछ शब्द हमने जाने हैं, इसी तरह के और भी शब्द आप याद करना। आगे है, संक्रांति के दिन नए चावल का मीठा भात बनाया जाता है। संक्रांति पूरे देश में मनाई जाती है, कहीं पे किसी नाम से, कहीं पे किसी नाम से। तो किसी राज्य में कुछ पकवान बनाए जाते हैं, किसी में कुछ और पकवान बनाए जाते हैं, ठीक है। इसी मीठे भात को पोंगल कहते हैं, इसी से त्योहार का नाम भी पोंगल पड़ा है। तो मीठा भात बनाया जाता है उसको हम पोंगल कहते हैं, और इसीलिए इस त्योहार का नाम भी पोंगल हो गया है।
तो नीचे कुछ त्योहार दिए गए हैं, पता करें कि इनका नाम कैसे पड़ा। दशहरा, दशहरा का नाम दशहरा क्यों हुआ? क्योंकि इस दिन दस सिरों वाले रावण का वध किया गया था, इस वजह से इसका नाम दशहरा पड़ा। दस हैरा, दस हरा यानी कि दस सिरों वाले का हरण। दिवाली यानी कि दीवे, दिए जलाए जाते हैं, इसलिए इसका नाम है दिवाली पड़ा। होली, इस दिन होलिका का दहन हो गया था, जो कि भक्त प्रहलाद की बुआ थी ना होलिका, वो उसको प्रहलाद को लेके बैठी थी अग्नि में, क्योंकि उसको वरदान मिला हुआ था कि वो अग्नि में नहीं जलेगी, और वो प्रहलाद को जलाना चाहते थे इसलिए वो लेके बैठ गई थी, लेकिन उल्टा हुआ, होलिका जल गई और प्रहलाद बच गया, इसलिए इस त्यौहार का नाम होली, होलिका के नाम से ही इसका त्यौहार का नाम होली पड़ा है। तीज, तीज क्यों पड़ा इसका नाम? क्योंकि यह श्रावण मास की तृतीया को मनाया जाता है, इसलिए इसको तीज कहते हैं। तो इन त्योहारों के नाम कैसे पड़े ये आपको अच्छे से आने चाहिए। आगे है, पोंगल में खेतों से सुनहरे रंग का नया धान किसान घर के घर आता है। पता करें, लिखे कि कौन कौन से अनाज खाए जाते हैं। अनाजों के नाम लिखने, जैसे गेहूं, बाजरा, मक्का, चना, मोठ, जो, इनके अलावा भी जो भी आप लोग ज़्यादा खाते हो वो यहाँ पे लिख सकते हो। गन्ने के रस से नई फसल का चावल बनाया जाता है। गन्ने से और क्या क्या बनता है? क्या बनता है? गुड़ भी बनता है, चीनी बनती है, शक्कर भी बन जाती है, और गुड़ मिलाकर हम चूरमा भी बनाते हैं। गुड़ के जो मतलब ईख जो होती है, गुड़ जिससे बनता है उससे ईख, वो ईख होती है पौधा, और ईख जब गुड़ निकल जाता है, बच जाता है, उसे हम कागज़ भी बनाते हैं और गुड़ की चाय भी बनाते हैं, या कोई भी और डिश जिसमें हम गुड़ मिलाते हैं वो यहाँ पे हम लिख सकते हैं। गुलगुले बनाते हैं गुड़ डाल के, है भाई, गन्ने से ही बनते हैं यह सारी चीज़ें। तो बेटे इसी के साथ अपना ये पूरा चैप्टर यहीं पे समाप्त हो जाता है। दोनों वीडियोस देखकर इसको अच्छे से लर्न कर लेना और अपनी नोटबुक में भी लिख लेना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही साथ बेल आइकन अवश्य प्रेस कर लेना ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.